The speed of light c, gravitational constant G and Planck's constant h are taken as the fundamental units in a system. हमारे पास तीन चीज़ें, एक बोला है हमें c जो कि speed of light है, दूसरा g जो gravitational constant है और Planck's constant है h। The dimension of time in this new system should be. तो हमें बताना है कि जो टाइम होगा इस सिस्टम का वो कैसे निकलेगा। जैसे आपको तीन चीज़ गिवन होती है ऊपर और एक चीज़ लास्ट में गिवन होती है कि आप किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल उसको रखोगे। हमारे पास है टाइम, तो हम इसको टाइम के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रखेंगे। सी इसको हम कंसिडर कर लेते हैं ए, gravitational constant को बी और एच को सी। ठीक है, तो हमने ऐसे रखा। अब हम इनकी डायमेंशंस निकालेंगे एक एक करके। सबसे पहले हम निकालेंगे सी की। सी होता है वही स्पीड जो वेलोसिटी की होती है, वही स्पीड इसकी, वही डायमेंशन इसकी होती है। तो वेलोसिटी की हमारी होती है डिस्टेंस अपॉन में time, so L T L T minus one. So हमारी सी की जो निकली है वो ये निकल गई। अब हम निकालेंगे जी की, gravitational constant की। उसको निकालेंगे हम F equal G M one M two divide by R square. Force होता है हमारा M L T minus two. जब आप निकालते रहोगे तो आपको भी याद हो जाएगी कैसे निकाली जाती है। अब हमें जी की निकालनी है, मल्टीप्लाई एम हमारा दो है तो एम स्क्वायर कर दिया, एल भी दो बार है तो स्क्वायर कर दिया। हम जी को एक तरफ रखेंगे, दूसरी साइड सारे ले जाएंगे वैल्यूज़। ऊपर जाएगा एम माइनस वन हो गया, एल हमारे पास तीन हो गया, टी माइनस दो हो गया, दूसरा हमारा ये निकल गया। अब निकालेंगे हम सी जो हमारा है Planck's constant, जो कि ये होता है, ये हमारी एनर्जी है, ये फ्रीक्वेंसी है। याद रखना कि ये वेलोसिटी नहीं है, फ्रीक्वेंसी है। सो एनर्जी की dimensions होती है M L two T minus two. अब एच को हमें निकालना है और फ्रीक्वेंसी हो गई माइनस वन। सो हमारी जो एच की वैल्यू है वो ये निकल गई। और हमें क्या करना है, हमें इन तीनों को उसमें पुट करना है टाइम वाली इक्वेशन, जो सबसे पहली हमारी इक्वेशन बनी थी, जो हमारी ये इक्वेशन बनी थी, हम तीनों वैल्यू को उसमें पुट करेंगे। तो टी इक्वल लगा के ए यानी कि जो सी था हमारा L T minus one A, इसको वैल्यू पुट करेंगे यहाँ पे ए।
दूसरा हमारे पास है यहाँ बी जो कि हमारा gravitational constant था, और सी निकाला M L two T minus one C. हमें क्या करना है, इनको खोलते जाना है। यहाँ पर आया टी, जैसे कि L A T minus A, यहाँ पे M minus B L three B T minus two B M C L two C T minus C. अब एक तरफ करने सारे प्लस, जैसे कि एम वाले, एम हमारे पास सिर्फ एक ही है जो है minus B plus C, L हमारे पास L A plus three B two C, तीन हो गए। हमारे पास ये तीन वैल्यूज़ अलग अलग निकल गई है। अब हमें क्या करना होता है, हमें सामने वाली चीज़ देखनी होती है कि हमारे पास जैसे कि यहाँ पे टी है सिर्फ, एम और एल नहीं है, लेकिन फिर हम सिर्फ टी के इक्वल रख के करेंगे। जैसे कि हमारी इक्वेशंस बनेगी, अगर इसके सामने जो एम होगा इसको हम ऐसे कंसिडर कर लेंगे M zero L zero T one हो गया, तो एम की जो वैल्यू है zero equal minus B plus C, एक इक्वेशन ये बन गई। दूसरी zero A plus three B two C, ये हमारी एल के लिए बन गई। लेकिन जो टी के लिए बनेगी वो बनेगी one equal minus A minus two B minus C. ये तीन इक्वेशन बन गई है। अब हमें इन तीन इक्वेशन को सॉल्व करना है। अब हम कैसे करेंगे, सबसे पहले छोटी इक्वेशन ढूंढो कौन सी है, जो हमारे पास ये है, इसको यहाँ पे लिख लेती हूँ। तो हमारे पास ये तीन इक्वेशन ये रही, प्लस सी है, तो हम क्या करेंगे, इसको पहले इक्वल करेंगे, माइनस सी हो गया, कैंसिल से कैंसिल, माइनस कैंसिल हो गया, सो बी की वैल्यू जो है वो सी हो गई। और हम इस वैल्यू को इनमें पुट करेंगे, किसी ये दो इक्वेशन लिए जो हम हमने इसमें पुट करेंगे, क्योंकि देखो zero one A plus three B plus two C, A से ए कट हो गया, यहाँ पे वन आया, थ्री ए ये हो गया बी, ये हो गया सी। हमें क्या करना है, बी की जगह हम रख दिए सी, रखा हमने सी प्लस सी, ये हो गया टू सी। सो सी की वैल्यू हमारे पास आ गई है हाफ, जो वैल्यू सी की है वही वैल्यू हमारे पास बी की है, सो बी इक्वल सी, ये दोनों ही हमारे पास हाफ आ गए हैं। अब हम निकालेंगे इसमें ए की वैल्यू, तो किसमें पुट कर दो, जैसे कि one equal zero equal A plus three, B हमारे पास हाफ एंड सी भी हमारे पास हाफ, इससे कैंसिल आउट, जब थ्री बाई टू और वन का एलसीएम जाएगा तो हो जाएगा फाइव बाई टू। टू की मल्टीप्लाई करोगे three plus two five divide by two. So A की वैल्यू जो आएगी वो आएगी माइनस फाइव बाई टू। हम अपने ऑप्शन में देखते हैं इसको। ए ए जो थी हमारी वैल्यू वो थी सी की, सी को हमने ए कंसिडर किया था तो उसकी value minus five by two किस में है, इसमें है माइनस फाइव बाई टू। अब दूसरी वैल्यू बी और सी दोनों हाफ निकली थी तो दोनों हाफ इसमें है, सो ऑप्शन ए।